बहुत समय पहले की बात है, एक छोटे से गांव में जहां रात के समय चीखें सुनाई देती थीं, वहां एक युवक नामक रिया रहती थी। उस गांव में हर कोने में एक भूतिया कहानी छिपी हुई थी जो हर किसी को रात के डर का एहसास कराती थी। एक रात रिया ने सोचा कि क्यों न उस भूतिया गांव की रहस्यमयी कहानी का पता करें। उसने तय किया कि वह रात के समय उस गांव की ओर बढ़ेगी जिसकी कहानी आज तक न सुनी गई हो। चांदनी की किरणों में रिया ने अपनी यात्रा शुरू की। हर कदम पर उसका हौसला बढ़ता गया।
गांव में पहुंचकर उसने एहसास किया कि हवा में कुछ अजीब सी चीखें सुनाई दे रही थीं, जैसे किसी अनदेखे दुनिया की आवाज हो। धीरे धीरे उसने एक पुराने मकान की ओर बढ़ते हुए देखा जिसकी छत पर कुछ अंधेरे छाए बिछी हुई थीं। मकान के दरवाजे पर खुलते ही रिया ने महसूस किया कि कुछ अनूठा हो रहा है। अचानक एक पुरानी किताब उसके सामने पड़ी जिसमें एक कहानी लिखी हुई थी। कहानी में एक पुराने समय के गांव की बात थी जहां एक प्रेत रात के समय अपनी विरासत को बचाने के लिए चीखें लगाता था। वह गांव वालों को डराता और उन्हें यहां से भगा देता। रिया ने कहानी को ध्यान से सुना और बातचीत के दौरान उसने अपने आत्मविश्वास को और बढ़ाते हुए कहा, मैं यह समझती हूँ कि इस भूतिया गांव की चीखों के पीछे भी कुछ अजीब सी कहानी होगी।
एक रात जब गांव में सब सो रहे थे, रिया ने एक पुराने मकान की ओर बढ़ते हुए वही चीखों की ओर बढ़ते हुए उस पुराने समय की कहानी सुनी। कहानी में बताया गया कि भूत एक समय का राजा था जो अपने राज्य की रक्षा के लिए अपनी जान दे बैठा था।
राजा की मृत्यु के बाद उसकी आत्मा गांव में चली आ रही थी और उसकी चीखों में उसकी विरासत को बचाने की चाह थी।
रिया ने महसूस किया कि गांव वाले उस भूत की चीखों से डरकर उससे भाग रहे थे, लेकिन उस भूत की चीखें उसकी विरासत को बचाने के लिए थीं, न कि किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए। रिया ने तय किया कि वह गांव वालों को सच्चाई बताएगी और भूत की आत्मा को शांति मिलेगी। उसने गांव के लोगों को सभी को मिलकर एक साथ आने के लिए कहा और अपनी कहानी को सबसे सुनवाई। गांव वालों ने समझा कि उनका डर बेहद भारी था और उन्होंने इस भूतिया गांव के सच्चे राज को जानकर आत्मविश्वास बढ़ाया। साथियों की मदद से रिया ने भूत की चीखों को शांति दिलाई और गांव को भी बड़े संजीवनी समृद्धि का एहसास हुआ। गांव वालों ने रिया को धन्यवाद दिया और वह भूतिया गांव अब सुरक्षित और खुशियों से भरा हुआ था। और इस प्रेरणादायक कहानी के साथ रात के शांत मोमेंट्स में जब तारे आकाश में चमक रहे थे, गांव वालों ने अब भी उस भूत की आत्मा का आभास किया जैसे कि वह उनके साथ हमेशा रहा है।